जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे 30 नवंबर 2022 का मकर राशिफल लेकर के उपस्थित हूँ। मैं आज आपको बतलाऊँगा कि 30 नवंबर 2022 का दिन आप makar rashi वालों के लिए कैसा रहने वाला है, लकी रंग क्या होगा और लकी अंक क्या होगा। वीडियो में आप लोग बने रहिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। डायरेक्ट कॉल ना करें, मैसेज करें, <clears throat> ठीक है। <clears throat> तो चलिए शुरू करते हैं 30 नवंबर 2022 का मकर राशिफल। तो आज 30 नवंबर को राशि से चंद्रमा की स्थिति द्वितीय भाव में रहने वाली है, अर्थात धन भाव में रहने वाली है। तो धन भाव में, द्वितीय भाव में बैठा चंद्रमा धन तो देता है, किंतु भावनात्मक रूप से कमजोर बनाता है। आज का चंद्रमा आपके लिए 50-50% वाला चंद्रमा रहेगा, अर्थात 50% सकारात्मक और 50% नकारात्मक। तो ऐसी स्थिति में आपको आपका भाग्य साथ देता हुआ दिखाई देगा, लेकिन आप कई जगह, कई बार, कई स्थितियों में भावनात्मक रूप से यानी कि इमोशनली आप अपने आप को वीक अनुभव करेंगे, पारिवारिक तौर पर, सामाजिक तौर पर। आज आपका विवेक, आपकी बुद्धि आपका साथ तो देगी, लेकिन किसी ने कुछ कह दिया तो आप उसको लेकर के बैठ जाएंगे। ये स्थिति आपके साथ देखने को मिलेगी। इनकम की स्थिति आज बढ़िया रहने वाली है। शाम को घर पर जब आप लौटेंगे तो संतुष्टि का अनुभव करेंगे कि नहीं, आज मैंने ठीक ठाक पैसे कमा लिए। जो लोग जॉब करते हैं, आज उनको उनके जॉब में प्रमोशन मिलने की संभावना है, किंतु 50%। अगर भाग्य ने साथ दिया तो प्रमोशन मिल सकती है। अगर कुंडली में चंद्रमा बढ़िया हुआ तो प्रमोशन मिल सकती है। और जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए आज का दिन थोड़ा सा थका देने वाला तो होगा ही, लेकिन फिर भी अंत में शाम के समय आप संतुष्टि का अनुभव करेंगे कि नहीं, मैंने आज दो पैसे ठीक ढंग से कमा लिए। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बढ़िया कहूँगा। आज का दिन थोड़ा सा उनके लिए दौड़ भाग का दिन रहेगा। घर का, घर के कामकाज को लेकर के आज विद्यार्थीगण थोड़ा ज़्यादा एक्टिव रहेंगे और पढ़ाई लिखाई में आज थोड़ा सा मन कम लगेगा, ठीक है। और वैवाहिक लोगों के लिए भी आज का दिन फिफ्टी फिफ्टी परसेंट शुभ रहने वाला है। जीवन साथी से भरपूर सहयोग तो मिलेगा, लेकिन भावनात्मक सहयोग नहीं मिल पाएगा। अतः इसको लेकर के आप दिल पर न लें और आज का दिन किसी तरह से निकाल दें तो बेहतर होगा, बात को न बढ़ाएं। गृहिणियों के लिए कहूँगा कि गृहिणियाँ अपने कार्य पर थोड़ा सा अधिक ध्यान दें, क्योंकि आपके कार्य की लापरवाही के कारण आपको अपने घर में दो चार बातें सुननी पड़ सकती हैं। आज सेहत भी मीडियम रहने वाला है, अर्थात बहुत विशेष कोई समस्या नहीं होने वाली है और न ही कोई विशेष लाभ मिलने वाला है। डाइजेशन की थोड़ी समस्या रहेगी आपको आज, ठीक है। अपने डाइजेशन का आप थोड़ा सा आज ध्यान रखें, वरना दिक्कत हो सकती है, बाहर का खाने से बचें। और प्रेमी जोड़ों के लिए आज का दिन ठीक है, बढ़िया है। आप आज कहीं घूमने के लिए जा सकते हैं और आज का समय आप कहीं और बिता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आज का दिन आपके लिए अनुकूल है। जीवन साथी से भरपूर सहयोग और भावनात्मक सहयोग प्राप्त होगा, ठीक है। तो मित्रों, शेयर मार्केट में आज आप इन्वेस्ट न करें, मैं इतनी सलाह दूंगा। आज का लकी रंग है लाल रंग और आज का लकी अंक है नंबर चार। और आज का मैं आपको उपाय बता देता हूँ। आज का उपाय ये है कि आज आप शिव तांडव स्तोत्र का तीन बार पाठ करके ही घर से बाहर निकलें। अगर आपने ऐसा किया तो आज आपका दिन अनुकूल बनेगा, ठीक है मित्रों। तो ये रहा आज का मकर राशिफल। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो मैं चलता हूं मित्रों, जय शिव शंकर।